रविवार का दिन था, राघव छुट्टी पर था, लेकिन राघव के मामा रोज की तरह काम पर गए थे। राघव सुबह सुबह ही क्रिकेट खेलने के लिए अपने दोस्तों के साथ गया हुआ था। जब घर लौटा तो उसकी मामी ने खाना बना लिया था और राघव का इंतजार कर रही थी। तभी राघव भी आ गया था। आओ राघव, जल्दी से खाना खा लो, अभी आया मामी कहता हुआ वह फ्रेश होना ही चला गया। राघव फ्रेश होकर तौलिया तलाशने लगा। तभी मामी ने कहा, मैंने तुम्हारे सारे कपड़े धोकर डाल दिए। मामी खाना टेबल पर रखते हुए बोली, राघव बेटा खाना शुरू करो। राघव की नज़र अपनी मामी पर गई गया क्योंकि इस साड़ी में मामी का काफी कुछ दिख रहा था। मामी ने शर्माते हुए राघव से कहा, क्या राघव रहे हो, देखना है तो कमरे में चलो, फिर सही से देख लेना। ये सुनकर राघव को थोड़ा अजीब सा महसूस हुआ। उसने किसी तरह खाना खाया और बाहर निकल गया। उसको मामी का बर्ताव आज कुछ अजीब सा लग रहा था। उस दिन राघव दे रात से घर पर आया था और खाना खाकर सो गया। अगली सुबह उठा तो राघव का हल्का सा सिर दर्द कर रहा था। इसके चलते वो आज ड्यूटी नहीं गया था और यह भी जानना चाह रहा था कि उसकी मामी उसके साथ ऐसा बर्ताव क्यों कर कर रही थी। राघव जितना सोचता उतना उलझता जाता। राघव ने दोपहर का खाना खाया और वो अपने कमरे में आराम करने जाता है। तभी मामी ने आवाज लगाई। वो उठने देखने गया तो वो मामी को देखकर चौंक गया क्योंकि मामी बाथरूम दरवाजा खोलकर नहा रही थी और राघव ने अपनी मामी को नहाते हुए देख लिया था। तभी मामी ने आवाज लगाई, बाहर क्यों खड़े हो, अंदर आ जाओ। राघव अंदर जाने की बजाय बाहर जाने लगा क्योंकि उसे शर्म आ रही थी। तभी उसकी मामी ने राघव को बाथरूम में खींच लिया। राघव बोला, अरे मामी आप ये क्या कर रही है? राघव बाहर तो जाना चाह रहा था पर वह चाहते हुए भी बाहर ना जा सका और मामी ने उसके ऊपर पानी डाल दिया। राघव भीग जाने की वजह से भी मामी के साथ नहाने लगा और थोड़ी ही देर में मामी भांजे का रिश्ता तार तार हो गया। राघव उस दिन पहली बार किसी औरत के पास गया था। उसे बहुत शर्म आ रही थी। तभी उसकी मामी ने कहा, राघव मुझे बच्चा चाहिए, तेरे मामा के अंदर बच्चा देने की क्षमता नहीं है। राघव बोला, पर मामी इस तरह से ये सब करना पाप है। मामी बोली, मुझे एक खानदान चलाने के लिए बच्चा तो चाहिए ना, तेरे मामा तो बस खाना पूर्ति करते हैं, इसके अलावा भी कुछ चाहिए जो अब तुम मुझे दोगी। इतना कहकर मामी ने राघव को गले से लगा लिया और फिर दोनों एक हो गई। उसके बाद जब भी मामी को मौका मिलता तो वह राघव के करीब आ जाती थी और उसका इस्तेमाल कर दी थी। राघव को भी खूब मजा आने लगा था। एक दिन मामी को बेटा हुआ। मामी बहुत खुश थी और कुछ दिन बाद राघव ने अपना ट्रांसफर दूसरी जगह करा लिया क्योंकि जब से मामी को बेटा हुआ था तब से मामी की राघव पर ध्यान नहीं देती थी क्योंकि अब राघव को भी मजा आने लगा था। उसको तो मामी की लत लग चुकी थी और मामी का उस पर ध्यान न देना उसको खोलने लगा था, लेकिन मामी ने तो सिर्फ इस्तेमाल किया था ताकि उसे संतान सुख मिल सके। अब राघव ने मामी के यहाँ आना पूरी तरह से बंद कर दिया था। एक साल बीता। संतान सुख पाने के बाद मामी को फिर से राघव की तलब लगी तो वह फोन करके राघव को बुलाने लगी, लेकिन राघव ने पुरानी बातों से सबक लेते हुए मामी के पास नहीं गया। उसने अपने आप को संभाल लिया था।